नमस्कार आप देख रहे है प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ मुसकान अजमानी भारत और उस्ट्रेलिया की बीच 19 नॉम्बर यानि की कल का वो दिन होगा जब वर्ल्ड कप 2013 का फाइनल मुकाबला होना है ये मुकाबला एहमदाबाद के नरींद्र मोदी स्टेडियम में होना है और इस मुकाबले से पहले कई आकड़े खंगाले पर टीम इंडिया के पक्ष में जीत नजर आती है वहीं इस मुकाबले को साल 2003 में हुए इंडिया और आस्ट्रेलिया के बीच हुए मुकाबले को लेकर भी देखा जा रहा है साल 2003 में इंडिया बनाम आस्ट्रेलिया के बीच हुए महा मुकाबले में इंडिया को हार का सामना भी करना पड़ा था लेकिन साल 2023 में टीम इंडिया की जीत की और जादा रुजान देखने को मिल रहा है इस दौरान लोगों के क्या रियाक्शन्स इस मैच को देखने को मिले है इस रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं ICC World Cup Final 2023 का जो मैच है वो अहमदाबाद के नरेंद मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा और जो टीम है वो आस्टेलिया और इंडिया के बीच रहेगा इसको लेकर करके जिस तरीके से साल 2003 की बात की जाए क्योंकि साल 2003 में भी आस्टेलिया और इंडिया के बीच में वर्ल्ड स्टेडिया में मौजूद हैं यहां पर जो बच्चे हैं वो भी आप देख रहे हैं क्योंकि स्पोर्ट कहीं है हम इन लोगों से अगर बात्षीत करेंगे तो इन लोगों से यह जानेंगे कि जिस तरीके से इंडिया और आस्टेलिया का मैच है कितना पहले उत्साह यह बता इस बार क्योंकि इस बार आप लोगों पसंदीडा खिलारी का उसका उसकी तफ क्या कोच रूख है तो फेले लिसके बात की बात की बात की बात की बात की यह लोग के ऊपर पूरा कारभार रहता था लेकिन अब का जो समय है वो समय दूसरा है अब युवा खिलाड़ी हैं सभी तरीके के और यहां पर जो कोच जी हैं वो भी मौझूद है क्योंकि को से भी इस मामले पर थोड़ा सा प्रकाश जा लेंगे कि जिस तरीके से इस बार वर्ल्ड कप का जो 2011 आया तो उसमें हमारी काफी अच्छी टीम रहे और धोनी सरकें नित्युत में हमनों जीते फिर यह 2011 के बाद बहुत डबल अप हुआ है आप देख रहा हैं पिछले मैच में हम काफी एक अच्छे एक्सप्रियंस से और दसों मैच हमनों जीत चुके हैं लगातार यह स् आप बहुत सारे जीता चुक कि जो इस से पहले व्ल्ड कुप जीता गया तो अलग टीम से था ऑस्टेलिया और इंडिया का जो वल्ड कंफ फाइनल है क्योंकि 2003 में लोगों का वल्ल का प रहा था और उस समय ऑस्टेलिया जीती थी क्योंकि उस समय क्रिकट के टीम दूसरी तो जो पहले का स्कोर था और इस बार का स्कोर रहेगा तो जो टीमों की चीजें हैं उसको लेकर किस तरीके से देख रहे हैं उस टाइम भी बहुत लेजंड प्लेयर थे और काफी टीम को अच्छे से लेकर चलें और जो आस्टेलिया के टीम पीछे लिए तो अब जैसे अब को जादा की बात नहीं जो प्लानिंग के साथ करते हैं और वही प्लानिंग नॉर्मल करें गए उसमें कोई हमारी टीम तो रिलेक्स हुई एक तो हमारा होम ग्राउंड है और उसके बाद हम तो इसमें बहुत ज्यादा सोचनी की बात नहीं जो स्टेटीजी थी उसी स्टेटीजी पर खेलेंग और जीतेंगे यहां पर जो बच्चे हैं बच्चे भी बताएंगे कि आखिर इस बार किस क्रिकेटर को फॉर्म में देखना चाहते हैं कि वह क्रिकेटर एक अच्छा अच् लेकिन यहां पर विराट का फैन अभी एक दिखाया क्यों हो तुम किसके फैन हो मिलाट्य को विराठ के वाज हैं तो बन लेकतर जिस तरीके से पशेडियं में अपना पर्फॉरमेंस दे रहे हैं तो उसको लेकर के लोगों की उत्सा के साफतोर से कहा जा रहा है कि इंडिया जो जीत हासिल करेगी और वर्ल्ड कप में जिस तरीके से उसको जीत के लिए बधाईयां दी जा रही है तो जो मैच है वह 19 तारीक को जिस तरीके से एहमधाबाद के नरेंद मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा उस मैच के दौरान जो स्कोर देखने वाला रहेगा क्योंकि दोनों के बीच जो मुकाबले की बात की जाए एक बार फिर से वर्ल्ड कप में दोनों ही टीम आमने सामने आई है और इस बार सिकस्त किसको देखनी पड़ेगी यह मैच का स्कोर ही बताएगा वीडियो जनलिस नीरज के साथ मोहमद कल सबी मैच जीतने के बाद टीम इंडिया फाइनल में प्रवेश कर चुकी है और लोगों में उत्सा है फाइनल को लेकर के फाइनल में जो टीम इंडिया है क्या प्रदर्शन करेगी मेरे साथ मौझूद है और आज अभी हम मौझूद हैं लखनौ के चौक इस्टेडियम में और मेरे साथ नगर आयुक्ति जी हैं, इनसे बात करेंगे, इनकी भी टीम यहां खेल रही है, यहां एक टूर्नमेट भी चलना है, सर कैसा लग रहा है टीम इंडिया फाइनल पहुच शुक्त लेगा, बहुत तीम इंडिया करेंगे और हम जीतेंगे, और दूसरा जो आज यह मैच हो रहा है, यह नगर निगम इंडिया के बीच में, यह नगर निगम दारा रेगुलर मैच कराई आते थे, लास्त तीन थ्याल से नहीं होए थे, माने महापार जी द्वारा इसको द्वारा शुरुआत एक अच्छी शुरुआत की गई है, और इसमें कानपुर की टीम क बहुत अच्छा लगता है कि जो करमचारी है, वो जिस तरीके से स्पोर्ट में रुची रखते हैं, वो एक बहुत अच्छी पहल है, जिससे लोग और भी करमचारी है, वो भी प्रेरीत होते हैं, मेरे साथ और भी कुछ लोग है, इनसे बात करेंगे, सर, टीम इंडिया फा सर, जीत की क्या तैयारिया करी हैं हम लोगोने, अगर इंडिया जीते ही तो, बाटी, पूरी फुल पाटी होने कवाली है, कल हम लोग पहले प्रिपरिशन कर रखे हैं, वाइफ को बोल रखता है, सारे तैयारी करके रखना पाटी होगी, सर, किस तरीके इसे वाइफ में तै आँड यह, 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 उस्साह, जीतना इंडिया को है, और पहले से ही, घर में पाटी की तैयारियां लगातार इन लोगों का साफ तोर पर विह कहना है, लगातार तैयारियां चल ले excitement. 색fight osis, ठीज, जो एफ चाहते हैं किipeय वर्ल्रक लेकर आए, लकनो में में मेरे सा हम लोग इंडीया पे पहुंचेंगे फाइनल के और फाइनल कप लग उठाएंगे और फइपफ फुर्रे इंडिया तॉह झिंदाबात और यह फाइनल हम लोगी रहेंगे कि बहु लोग हम हम लोग आई से सी रैंकिंग नमबर बनाएंगे और चैंपियंज कहलाएंगे वी आर अलवेज वी चैंपियन तो यह देखिए यह उस तरीके से हिप फुर रहें और तमाम जो लोग है इनमें खुशी की लहर है इनका सबका यह तैयारी है कि टीम इंडिया जीतने के साथ ही इ पर कमेंटरी भी कर रहे हैं तो सर कैसा लग रहा है टीम इंडिया फाइनल में बहुत ही अच्छा लग रहा है आलाद देते हैं बिल्कुल हमने दश्यार रुपय के पठाके खरीद के रखें जीतने के लिए जीतेगी यह पहले बहुत सवाली हैं जीतेगी इंडिया जिस त टीन मैचों में नहीं खिलाए गया उसके बाद जब खिलाए तो दो बार पांच-पांच एक बार साथ विकेट लिया है और जो शिराज है वो बहुत इच्छी गेंडबाजी कर रहा है राहुल है तो यह थे मेरे साथ यहां पर चौक स्टेडिया में मौजूद है आपने द दिल में खुशी की लहर है कि इस बार इंडिया वर्ल्ड कप लेकर आए और चैंपियन मनें मेरे साथ कुछ महिला भी है इनसे जानेंगे जादूख है महिला भी है मैच के यहां तूलेमेंट राएमें पैसा लग रहा है बहुत अच्छा बहुत खुशी की बात है प्राइब प्राइब और जगह जगह हमारे वाइड में जिनको इंट्रेस्ट है जिनके आप इस विए सब्धाय नहीं उनके लिए भी हम लोगों ने वाइड में कई जगह यह सुब्धाय दी है कि वह एक जगह बैठके इसका मजा ले सकें तो यह देखिया यह तैयारियां लिए कि जीत को लेकर पहले से कैसे तयारिया करी हैं ये टीम जो है ये जीत कर वर्ड कब लेकर जीसी जी आएगी फाइनल जी जीत कर उसको लेकर यहां पर किस तरीके से तयारिया है स्टेडियम में मौझूद है तमाम जो खिलारी हैं वो भी मौझूद है यहां पर खिलारीयों सो भी मैंने बात की तमाम जो यहां पर जो करमचारी हैं जो और लोग हैं जो नगारायुक से तमाम लोगों के बात की सब्रें जो जीशती जो उस्पाव है वो बरकरार है और कभी यह बात की साथना और दुनाएं कर रहे हैं एक टीम इंडिया यहां पर वर्ल्ड कप लेकर इस बार आए और चैंपियन बन जाए लखलो सुप्राइम टीवी के लिए उएस इस साल 2003 में जहां इंडिया वर्ल कप में अपनी जीत हासिल करी थी वहीं 20 साल बाद इंडिया को मौका मिला है एक बाइप जीतने का आए जानते हैं लोगों की इस पे क्या राया है क्या लगता है आपको इंडिया विन उनने से कोई नहीं रोखता अब इंडिया विन उती है तो बहुत बड़ी वह जाएगे ना फिर घुज़ा था फ्रक्राइब कर रहे हैं लुगता नहीं पुर्णाटियों कोई नहीं तरफा में जीतेगी प्सक्राइब जैसे हमारे उपनर से समय बैटिंग कर रहे हैं नंबर तीन पर विराट को लिए नंबर चार पर से सहीर कोई टाउट ही नहीं है कि इंडिया एक तरफा में जीतेगी और हमारी मोह में शमी की बॉलिंग सब क्लिन बोल्ड है इस बढ़ तो फर्स मैच से ही इंडिया चल लिए पर फस्त है जिसे भी लीग में जीता है नौक और जीते हुए आए भी समी फाइनल जीता है एक तरफा मैच होगा इंडिया में सक्षा की तरह इस बार भी निकाल लेगे जाएगी जैसे कि आपको बता है कि कल इंडिया उसलिया का मैच है तो आपको क्या लगता है कौन से टीम जीतेगी दोनों टीमें कफी अच्छा प्रदर्शन करती आई हुए है जो इंडिया है वो दसमें दस मैच जीत के आई हुए है अस्टेलिया भी पहले तो नॉर्मल थी बाद में अच्छा जीती है क्या लगता है आपको क्या होगा मैच में कलके मुझे तो अफ को सलगता ही है कि इंडिया ही जीतेगी और अफ कोस अभी तक तो अच्छा परफोर्मेंस डाया है तो आइ होप कि कल भी अच् Magn kardeşim मुझे लगता है कि व्राटव्या बनाएगा इंडिया के लिए बहुत कुछ कर बएस इंडिया जीतेगी समीह और क tweak कहना चाहेंगे तीम के लिए तीम के लिए ओल्ड़ावस्ट 2003 में इंडिया वर्ड कर फार देखी ओस्टिलिया ने जीता था फिर सेंटिम है और सेम अट क्या होगा इस पार मेरा ख्याल यह कि इंडिया की बहुत जधा आइंडिया के जीतने के तक updated तक लेकुट कि परफॉरमेंस रही इपिछले मैचें में, वो बहुत यची रही है और यच्छा नजिआ एप है अपधी इंडिया कि बॉलर, batsmen, लुट अची इनि हे हो उपन so my opinion is they will perform very well and we will get bulk of this time so 2003 में तो अस्टेलिया से हार गए थे but इस बार क्योंकि बाक टो बाक सारे मैंचे समने जीते हैं तो बहुत उमीद हैं और बालिंग मुझे तो बहुत जाते इंप्रेसिव लगी है अब तक इंडिया की शम्मी और बुम्रा और जदेजा और इस सब इन्होंने कमाली किया है तो ऐसे लगाता राउट करते रहेंगे और हम जीतेंगे इंडिया मोस्ट लाइकली जीतेगी क्योंकि इस वर कंसिस्टेंसी अमारे प्लेयर्स की और इस्पेशली बॉलिंग में जो हमने पिछले दो सेमी फाइनल्स हा रहे हैं अभी तो उसमें हम लोग अभी जो लास्ट की ट्वेंटी वर्ल्ड कप उसमें इंग्लेंड ने हमें 10 विकेट सेराया था सेमी फाइनल में इस बर बॉलिंग काफी इंप्रूवड है और काफी बैलेंस टीम है तो विशुड विन इस टाइम कल के वर्ड कप इंडिया और ऑसिले के मैश में आपको क्या लगता है क्या होगा कौन जीतेगा किसका परड़ा भारी होगा अब परड़ा की बात है तो हम की आपद पांच विक्प लेंगे फाइनल में आच टेलियह बहुत कमारी और ह मिषै कर दो हजार तीम के बाद 20 साल का मौगा मिला है इंडिया को महनत करने का उसके बाद भी इन्डिया अब फाइनल की बात रही मौका बहुत बार मिला है इंडिया के गेनबाज अच्छे हैं लेकिन अब ठीक है इंडिया भी अच्छी टीम है इस्ट्रांग टीम है अब देखा जाए क्या होता है लेकिन ज्यादा चांसे सो आस्टेलिया के लग रहे हैं आपको क्या लगता है कौन जीते हैं हम तो हम इंडियान हम तो चाहेंगे कि इंडिया जीते भारत जीते अपना देश जीते लेकिन कहीं कुछ कमिया हैं हमारे बातिया टीम में कि हमेंसा अच्छे बड़े मैच में जाके अपने आपको चोक कर लेती है तो हम चाहते हैं कि देखना चाहेंगे वाल कप आपको क्या लगता है विया कौन जीतेगा इंडिया ही जीतेगी इसमें देखिए सीजी सी बात है कि हमारे मतलब इंडिया टीम में सारे बैट्समें समय फॉर्म में हैं बॉलिंग हमारी काफी अच्छी चल लगी है विस्प के आलाउंडर भी देखिए बहुत ही मजबूती से जीत रहा है क्योंकि इंडिया ने बहुत ही जबदास परफॉमेंस किया है श्रीय श्यायर हुए है विराट कोली हुए आपके मलब रोहिश शर्मा यह इस बार मतलब हैं कुछ साकरात्म क्रिकेट हो रही है इस बार इंडिया वर्ड़क बह दिया कि आज भी उनमें दम है और इंडिया मतलब को करते हैं वर्ड़कप जीत रहा जीओ शान से हिंदुस्तान के नाम से क्योंकि इंडिया वर्ड़कप जीत चुका है यह मेरी अपनी पब्लिवी ओपिनियन है यह थी आम जंता की राय वर्ड़कप को लेकर के जिसमें उ करते हैं